नमस्कार साथियों, दो हजार तेस में घटना चक्रद्वारा प्रकासित वार्षिकी करेंट अफेर पॉइंटर जिसके अंतरगत वैस्विक, सामाजिक तथा अंतर राष्टी संगठनों के समाच्चार से समंदित जो भी करेंट अफेर नोट्स होंगे, उनको हम पॉइंट व वीडियों में कवर करेंगे, आज का पहला पॉइंट है, जी सेवन सिखर सम्मेलन का आयोजन कहां किया गया, हिरोशिमा, जापान में, यहाँ इस सम्मेलन का कौन सा संस्क्रण है, उन्चास्वा, जापान के प्रधान मंतरी के निमंतरण पर इस सम्मेलन में भारत का प्रतन किसके द्वरा किया गया प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के द्वरा किस पहले भारतिय प्रधान मंत्री द्वरा पापुआ न्यू गिनी की यात्रा की गई है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के द्वरा यहां प्रधान मंत्री नरेंद्र मुदी को कितनी तोपों की सलामी और गार्ड आफ आफ आनर दिया गया, 19 भारती प्रधान मंत्री द्वारा पापुआ नियोगिनी में किस सम्मेलन में भाग लिया गया, फोरम फार इंडिया पैस्विक को आपरेशन, भारत सहित एफ आई पी आई सी में कितने देश सामिल हैं, 15 क्वार्ड नेताओं की बैठक रद्ध होने के बावजूद प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी ने किस देश की आत्रा की, आश्ट्रेलिया, भारत आश्ट्रेलिया के मद्ध किस सम्झोते पर हस्ताच्र किया गया, प्रवासन और गतिसी लिता, शिडिनी इस्तित हैरिस पारक का परिवर्तित नाम क्या रखा गया है, लिटिल इंडिया, किन देशों के मद्ध दसवें लेंड पूर्ड का उधगाटन किया गया, भारत बांगलादेश, इसका उधगाटन कहां किया गया, दावी, मेघाले में, किस अमेरिकी राज ने दी जानिया के जानजी बार में, सुडान में फसे हुए भारती नागरिकों को वापस लाने के लिए भारत द्वरा कौनसा आपरेशन शुरूपिया गया, आपरेशन कावेरी, भारत के सतलुज जल विद्धुत निगम को किस देश में लोवर वरूड हाइडो परियोजना के न दो वरस बाद अपने राजनाईक संबंधों को पुना प्रारंभ करेंगे, कतर और बहरीन, भारत के विदेश मंत्री डाक्टर एस जैसंकर ने मोजांबिक में किस पुल का उधगाटन किया है, बुजी पुल का, इस पुल का निर्माल किसके सहयोग से किया गया है, भारत के सहयोग से, डाक्टर एस जैसंकर ने किस देश में राज्टिय फोरंसिक विज्ञान विश्विद्याले परिसर का उधगाटन किया है, युगांडा, इरान ने वर्ष दोहजार सोला के बाद से पहली बार किस देश में पहला राजदूत नियुक्त किया है, सहयोगत रब अ यात्रा पर भारत का दोरा किया, जिम्मे, जिग्मे, खेसर, नामग्याल, वांग्चुंग, किस देश ने 14 जुलाई 2030 को प्रस्तावित वार्षिक बैलिस्टिक दिवस्वारों में अतिथी के रूप में प्रधान मंत्री नरिंद्र मोधी कौम मंत्रित किया है, फ्रांस ने विश्व का कौन सा देश उत्तर अट्लांटिक संधिस संगठन नाटो का 31 सदस्य बना है, फिनलेंड, नाटो की स्थापना कब हुई थी, वर्स 1949 में बीश से 21 मार्श दो हजार तेश को किस देश की प्रधान मंत्री फुम्यों किसदा दो दिवसी भारत दोरे पर रहे हैं, जापान भारत बांगलादेश मैत्री पाइपलाइन का उद्गाटन किसके दोरा किया गया है, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी एवं सेख हसीना बांगलादेश के प्रधान मंत्री हैं, दोरा सहिक तुरूप से वर्चोली इस पाइपलाइन निर्माड की आधार सिला कब रखी गई थी सितंबर 2018 में, इस मैत्री पाइपलाइन की छमता कितनी है, एक मिलियन मेट्रिक टन प्रतिवर्ष, किस देश के क्राउन प्रिंस फेटरिक आंद्रे, क्रिश्चियन तथा क्राउन प्रिंसेस मेरी भारत की चार दिवसी आत्रा पर रहे हैं, डेनमार्क, किस विश्व विद्याले को, गिफ्ट सिटी, गुजरात में अपना अंतरराष्टिय साखा परिसर इस्थापित करने है, तो अंतरराष्टिय विद्तिय सेवा के इंदर प्राधिकरण, द्वारा मंजूरी प्रुसित करने के लिए एक समझोते प्रहस्ताचर किये हैं, रूस एवं म्याम्यारने, किस देश को वर्ष दोजार पच्चिस के मैडरेड अंतरराष्टिय पुस्तक मेले में फोकल थीम देश के रूप में आमंत्रित किया गया है भारत को, अंतरराष्टिय सौर प्रंदर दिवस्चमारों के मुख्य अतिति कौन थे, अब अबदेल फतह, अलसीसी, मिस्र के राश्टर पती, भारत ने किस देश के साथ मिलकर युवापे सीवर योजना का सुभारम किया है, योनाइटेड किंगडम, इस योजना के तहद कितने, डिगरी धारकों को एक दूसरे के देश में रहने और कार करने हेतों अनुमती दी गई है, तीन हजार, भारत ने किस देश के साथ प्रवाशन और गतिसीलता समझोता किया है, आश्ट्रिया के साथ, भारत ने ऐसा समान समझोता अन्य किन देशों के साथ किया है, फ्रांस, ब्रिटेन, जर्मनी यो फिनलेंड के साथ। भारत आश्टिलिया आर्थिक सहयोग और व्यापार समझोता कब से प्रभावी हुआ है? 29 दिसंबर 2022 से। भारत आश्टिलिया आर्थिक सहयोग और व्यापार समझोता पर कब हस्ताचर किया गया? 2 अपरेल 2022 को। भारत द्वारा आयुर्वीद विज्ञान के छेत्र में किस विदेशी विश्विद्याले में सैच्छिडिक पीठ एकडमिक चियर इस्थापित करने की घोसना की गई है वेस्टरन सिद्नी युनिवस्टी आश्टिलिया में आसियान के साथ दक्षिनपूर्वेसिया में मित्रता और सहयोग की संध पर हस्ताच्छर करने वाला पचासमा देश कौन बना है यूकरेन भारत स्वेडन नवाचार दिवस 2022 का आयुजन कहां किया गया है इस्टागों स्वेडन में इस दिवस की किस संस्क्रण का आयुजन किया गया है नवी परथम आसियान भारत स्टाट अप महत्सव कहां आयुजन किया गया बोगोर इंडोनेसिया में किस देश की प्रधान मंत्री द्वारा भारत की राज की यात्रा संपन की गई बांगलादेश शेख हसीना यात्रा के दोरान भारत और बांगलादेश के मद्ध कितनी समझोंतों पर हस्ता चुरुए हैं साथ यात्रा के दोरान किस सयंत्र की प्रथम इकाही का नावन किया गया है मैत्री उर्जा सयंत्र तेरा सो भीस मेगावाट का यह सयंत्र कहां इस्तित है खुलना डिवीजन रामपाल बांगलादेश में इस यात्रा के दोरान पुल काउद घाटन किया गया है रुपासा रेलपूल जिसकी लंबाई 5.13 किलोमेटर है यात्रा के दोरान भारती ससस्त सेनाओं के कर्मियों के दोसो वनसजों है तो किस चात्रवर्ति का सुभारम किया गया है बंग बंधू से एक मुझीवर रहवान चात्रवर्ति किस लेटिन अमेर्की देश में स्वामी विवेका नंद की पहली प्रतिमा का अनावरं किया गया है मैक्सिको प्रतिमा का अनावरं किसके दोरा किया गया है लोकसभा अध्यच ओम बिड़ला के दोरा महात्मा गांधी की एक आवच प्रतिमा का अनावण कहां किया गया है असुन सियान परगवे में इसका अनावण किसने किया है विदेश मंतरी एस जैसंकर ने किस देशने नेताजी सुभाष चंदरबोष से जुड़े इस्थल पधांग को राष्टी इसमारक घोषित किया गया है सिंगापूर भारत ने मालदो के साथ कितने समझोते पर हस्ताचर किये हैं छे प्रमुक्ष समझोता समझोते कौन कौन से रहे हैं साइबर सुरच्छा आपदा प्रबंधन पुलिस वुनियादी धाचा के छेतर में कहां पर इंडो इसराइल सिंटर आफ एक्सिलेंस फार वेजी टेबिल्स का सिलान नयास किया गया है चंदवली उत्तरप्देश में विश विद्याले में भारत से सम्मधित कारकरमों के लिए इंडिया सेंटर की स्थापना की गई है दक्षिन कूरिया के किस विश विद्याले में इंडिया सेंटर की स्थापना की गई है बुसान युनिवस्टिया फॉरेन इस्टडीज में किस देश के उपपरधान मंतरी यों रच्छा मंतरी रिचर्ड मारलेस भारत की आत्रा पर रहे हैं आस्ट्रिलिया के हाल ही में इजरायल ने भारत के किस राज्य के साथ जल सहयोग के सहित घोशला परहस्ताचर किया है हरियाडा भारत वियत नाम के रच्छा मंतरियों ने रच्छा सहयोग को बढ़ाने के उद्देश से किस सहयुक्त विजन दस्तावेज परहस्ताचर किये हैं भारत वियत नाम रच्छा साथेदारी 2030 भारत और किस देश के बीच तीसरी पैसेंजर ट्रेन शुरू की गई है बांगला देश के बीच इनकी मद्ध कौन सी यात्री ट्रेन शुरू की गई है मिताली एक्सप्रेस या ट्रेन किन्तो इस्टेशनों के मद्ध प्रारंभ की गई है न्यू जल्पाई गुडी रेल वेस्टेशन यों धाका के एंट रेल वेस्टेशन के बीच भारत और बांगलादेश के मदे संचालित दो अन्य या त्री देल हैं कोलकाता ढाका मैत्री एक्सप्रेस कोलकाता खुलना बंधन एक्सप्रेस अरब लीग के सदस्यों ने किस देश को इस समुह में पुनाह सामिल कर लिया है शीरिया सीरिया की सदस्यता इस समुह से कब निलंबित की गई थी वर्ष दोजार गेरा में अरब लीग के सदस्यों की शंख्या कितनी है बाइस विस्व का दूसरा सबसे गहरा ब्लू होल नीला छिद्र कहां पाया गया है मैक्सिको के तटपर इसकी गहरा ही कितनी है 900 फिट लगभग इसे क्या नाम दिया गया है ताम ताम जा विस्व का सबसे गहरा ब्लू होल इस्थित है दक्षड चीन सागर में किस देश में यूरोप के सबसे शक्तिसाली परमाड रियक्टर का सुबारम होगा है फिनलेंड उत्पादन छमता के लिहाज से यूरोप के सबसे शक्तिसाली परमाड रियक्टर का क्या नाम है ओलकी लूटो 3 या कितने मेगावाट शम्ता का परमाड़ रेक्टर है 1600 मेगावाट विश्व का सबसे बड़ा नारकोई स्टेट देश कौन सा बन गया है सेरिया किस देश में समिधान में सुधार है तो जनमत संग्रह कराया गया उजवेकिस्तान में इस बरिक्रिया का प्रत्यच्छ दर्शी बनने है तो भारत के किस संस्थान को अमंत्रित किया गया है भारत निर्वाचन आयोग को तेरा अप्रेल 2030 को पश्चिमी आस्टेलिया के तट से टकराने वाले उश्ण कटिवंधी चक्रवात का नाम क्या है चक्रवात इलसा भारत सहिक्तराष्ट स्रांख की आयोग के लिए निर्वाचित हुआ है इसका कारेकाल कब से प्रारम होगा एक जिनवरी 2024 से इसमें भारत का कारेकाल कितने वर्सों का होगा चार वर्सों का हिंदू फूविया की निंदा करने वाला अमेरिका का पहला राजिकोन बना है जारजिया UAE इसराइल व्यापक आर्थिक साजेदारी समझोता कब लागो हुआ है एक अपरेल 2030 को इस समझोते प्रहस्ता चरकब हुआ था 31 मैं 2022 को हाल ही में UK के किस मुक्त व्यापार समझोते में सामिल हुआ है CPTPP CPTPP का पूर्ण रूप है Comprehensive and Progressive Agreement for Trans-Pacific Partnership CPTPP किस छेत्र के देशों के बीच एक मुफ्त व्यापार समझोता है Asia प्रसांत CPTPP में सामिल देश है Australia, Brunoi, Jerusalem, Canada, Chile, Japan, Malaysia, Mexico, Peru, New Zealand, Singapore तथा वियतनाम किस अरब देश ने राष्टिये जिनोम रणनीती शुरू की है सहित अरब अमीरात ने किस देश ने मैक मोहनरेखा को अंतर राष्टी सीमा के रूप में मानिता दी है अमेरिका ने यह रेखा किन दो देशों के बीच सीमा निर्धारन करती है भारत और पाकिस्तान किस देश में अवस्थित माउंट मेरापी जौला मुखी में विसपोट हुआ है इंडोनेसिया में माउंट मेरापी किस तरह का जौला मुखी है यह एक सक्री जौला मुखी है माउंट मेरापी जौला मुखी किस दिव पुपर अवस्थित है जावा दिव किस देश ने महिलाओं के लिए सैन सिवा का सभारम किया है कोलंबिया किस देश के पूर प्रधान मंत्री मुहीद दिन यासिन को भष्टा चार के आरोप में गिरिफ्तार किया गया है मलेशिया किस नोबिल पुरुसकार विजेता को दस वर्स का कारावास प्रतान किया गया है इलेश इलेश बिया लियाथसकी को यह किस देश की निवासी थे बेलारूस इन्हें किस नोबिल पुरुसकार से समानित किया गया नोबिल सांती पुरुसकार से इन्हें यह पुरुसकार किस वर्ष के लिए दिया गया वर्ष 2022 के लिए BRICS New Development Bank का कौन सा देश नया सदस्य बना है मिसर गोल्डन गोल्डन, क्रिसेंट छेत्र में कौन से देश सामिल हैं पाकिस्तान, अफगानिस्तान और एरान गोल्डन, ट्राइगल छेत्र में कौन से देश सामिल हैं थाइलेंड, मयामयार और लाउस किस देश ने सह्युक्तराज अमेरिका के साथ अंतिम से इस परमाणु हतियार नियंतरन समझोता निलंबित कर दिया है रूस इस समझोते को किस संध के नाम से जाना जाता है न्यू इस्टार्टप संधी दक्षन एसिया के बाहर जातियत भेद भाव पर प्रतिबंध लगाने वाला विश्ट का पहला शहर कौन बना है सियेटल सियेटल किस देश का सहर है यू इसे विश्ट के किस देश ने भारत के फ्रोजन सी फूड के आयाद से प्रतिबंध हटा दिया है कतर किसे वर्ष 2030 के लिए सामाजी विकास आयोग की अध्यक्ष्टा के लिए चुना गया है भारत को भारत आयोग के किस सत्र की अध्यक्ष्टा करेगा 62 किस देश ने साइकलॉन गैब्रियल के कारण राष्टी अपात काल की खोसना की है न्यूजी लैंड किस देश में स्थित जाफना संस्कृत के इंद्र को लोगों को समर्पित किया गया है श्री लंका यह संस्कृति के इंद्र किस देश के अनुदान सहायता से निर्मित है भारत किस देश ने विद्दुत संकट के कारण आपदा की इस्थिती की खोसना की है दक्षिन अफरीका ने भारत में तुर्किये में आये भोकम के पश्चाद मदद के लिए कौन सा आपरेशन चलाया गया आपरेशन दोस्त छे फरवरी 2003 को तुर्की और सीरिया में कितनी रियक्टर पैमाने का भोकम पाया था 7.8 विसके किस देश ने बैंक नोटों से ब्रिटिस समराट का चेहरा हटाने की खोसना की है आश्च्रिया ने भारत ने पाकिस्तान इस्थित किस आतंकवादी को शह्युक्त राष्ट लिस्टेड आतंकवादी के रूप में सूची ब मिशन के अंतरगत सेनकू की तैनाती की गई है संयुक राष्ट मिशन के अंतरगत जनवरी 2003 में वासेनार विवस्ता समूग की अद्धा किसने गहन की है भारत भारत इस विवस्ता में कब सम्मीलित हुआ था वर्ष 2017 में इस समूग में कुल कितने सदस्य हैं 42 वर्ष 2013 से गुरूप संग परिषद की अध्यशता समाली है, स्वेटन ने, टाइम पर्षण आफ़ दा यर किसी चुना गया है यूकरीन की राष्ट पती व्लाद्मीर जेलन्सकी एंड दा स्प्रिट आफ यूकरीन को, टाइम पर्षण आफ़ दा यर दोजार बाईस किसी चुना गया ह यूकरीन के राष्टपती ब्लादमीर जेलेंशकी एंड दा स्प्रिट आफ यूकरीन को वर्ष 2021 का टाइम परसन आफ दा येर किसे चुना गया था एलन मस्क को वर्ष 2022 का इंटर्टेनर आफ दा येर किसे चुना गया है ब्लैक पिंक कोरियन पॉप के पॉप बैंड को येर 2022 किसे दिया गया है वूमेन आफ इरान को काला सागर अनाज पहल के लिए यू एन समन्वे किसे नियुक किया गया है अब्दुल्ला अब्दुल समत दस्ति किस कारपोरेशन को मांग दे छुजल विद्धुत परियोजना सौपी गई है ड्रग गिरीन पावर कारपोरेशन भूटान भूटान में मांग देछु जल विद्धुत परियोजना किस नदी पर निर्मित है मांग देछु नदी पर मांग देछु परियोजना कितने मेगावाट की जल विद्धुत परियोजना है 720 मेगावाट किस देश ने मांग देचु जल्विद्ध पर्योजना के निर्माड के लिए वित्तिय एम तक्नी की सायदा प्रतान की है भारत तीसरा आस्यान भारत ग्रास रूट इनुवेशन फोरम कहां अवजित किया गया है कमबोडिया में फोरम में किस भारतिये ने ग्रास रूट नवोन में स्रीणी में पर्थम पुरुषकार प्राब्त किया है सुस्री सालनी कुमारी को उनके किस नवाचार के लिए पुरुषकार दिया गया है मेडिफाइड वाकर विद डज डज इस्टेबल लेक्स के लिए मालदिव के किस पूर राष्टपती को 11 वर्ष की सजा सुनाई गई अब्दुल्ला ही आमीन इन्हें किस आरोप में सजा सुनाई गई थी मनी लॉंडरिंग के आरोप में मालदिव के वरतमान राष्टपती कौन है इब्राहिम मुहम्मद सुली है भारत की किस पहल को प्रकृतिक उनर जीवित करने वाले विश्च की दस सेस फ्लैग से पहलों में सामिल किया गया है नमाम गंगे पहल को यह मानिता किसके दोरा दे गई थी सहुक्त राष्ट के दोरा नमाम गंगे अभियान की सुरुवाद कब हुई वर्स 2014 में इस या प्रसांत छेत्र के सबसे बड़े युवा नवाचार अभियान यूथ को लैब इंडिया का कौन सा संस्क्र लांच किया गया है पाँचवा यूथ को लैब इंडिया किसके दोरा शुरू की गई पहल है यू पहार सुरूप दी गई महत्मा गांधी की आवच्छ प्रतिमा का नावरण कहां किया गया है सहुकत राष्ट मुख्याले इस से पूरू भारत दोरा सहुकत राष्ट को कौन सी प्रतिमा उपहार में दी गई थी सूर्य प्रतिमा ग्यार्वा सदी ग्यार्वी सदी में वर् बैठक की मेजवानी की सहर द्वारा की गई उदैपुर राजस्थान। इस बैठक की अध्यच्टा किसने की थी अमिताव कांत ने भारत की G20 सेरपा हैं। माउंट सिमेरु जॉलामो की कहां श्तित है जिसमें दिसम्बर 2022 में विसपोट हुआ जावा अध्यूप इंडोनेसिया। सिमेरु को किस नाम से जाना जाता है दा ग्रेट माउंटिन इंटरनेशनल इलेक्ट्रो टेक्निकल कमीशन 2022 की महासभा की बैठक कहां अधित की गई है सैन फ्रांसिक्स को अमेरिका में। वर्ष 2023 से 25 के कारकाल है तो IEC का उपाध्यक्ष किसे चुना गया है भारत को। किया गया है पेरिस फ्रांस में इस देश ने मिडल इस्ट इस्ट ग्रीन इनिएट्यू पहल का शुवारम लांच किया है साउधी अरब। कि विश्व की सबसे लंबी पैसेंजर ट्रेन का संचालल कहां किया गया है सुटिजर लेंड में। इस पैसेंजर ट्रेन की लंबाई कितनी है 1.9 किलो मिटर पहली बार सहयुक्त राष्ट सुरच्छा परिशत की आतंक वादरूधी समिती की बैठक की मेजवाने किस देश ने की है भारत ने UNSC, CTC की दो दिवसी बैठक भारत के किन सहरों में आज़ित की गई है मुंबई और नई दिल्ली हाल ही में सितरंग तूफान ने किस देश को प्रभावित किया है भारत यों बांगला देश को पेरिस में Financial Action Task Force की पूर्ण बैठक इसकी अध्यक्षता में संपन हुई ती राजा कुमार की अध्यक्षता में बैठक में किस देश को इफ ए टी एफ की ब्लैक सूची में सामिल किया गया है मया मयार इसके अत्रिक तिकिन देशों को ग्रे सूची में सामिल किया गया है कांगो लोगतांत्रिक गडराज मोजांबिक और तंजानिया को इसके साथ ही देश को ग्रे सूची से बाहर कर दिया गया है किस देश को ग्रे सूची से बाहर किया गया है पाकिस्तान और निकारागुगा को अर्थ सास्त के नूबिल पुरुसकार 2022 के घुशना किसके दोरा की गई The Royal Swedish Academy of Sciences के दोरा इस वर्ष यहाँ पुरुसकार सह्यूक तुरूप से किसे परदान किया गया बेन S. बर्नौके, डगलस डेबलू, डायमंड और फिलिप्स H. डायव विग 97 पुरुसकार 2022 के घुशना किसके दोरा की गई The Norwegian Nobel Committee के दोरा इस वर्ष यहाँ पुरुसकार किसे परदान किया गया L.S. वियालियास की, जो कि बेलारूस से है Memorial, संगठन, रूस, Center for Civil Liberties, संगठन, यूकरेन वर्ष 2022 से तु साहित का नोबिल पुरुसकार किसे परदान किया गया Ernie Arno को वर्ष 2022 विज्ञान के छेतर का नोबिल पुरुसकार किसे परदान किया गया है Caroline R. भर्टोजी, Morton, Mild और K. Berry, Sarples को वर्ष 2022 विज्ञान के छेतर का नोबिल पुरुसकार किसे परदान किया गया है Erlaine, Aspect, John F. Clauser, Anton, Zillingar को विज्ञान, चिकित्सा विज्ञान के छेतर का नोबिल पुरुसकार किसके द्वरा परदान किया जाता है The Nobel Assembly at Karolis का Institute इस वर्ष यहापुरुसकार किसे परदान किया गया Sante Paavo, Sweden कजाकस्तान की राजधानी नूर सुल्तान का परिवर्थित नाम क्या है अस्ताना अंतराश्टी जल संग विश्जल कांग्रेस परदसनी 2022 का जुन किया गया कोपेन हेगन डेनमार्क में S.C.O की पहली संस्कृति की और परिटन राजधानी वर्ष 2022 देशेत की रूप में किसी नामित किया गया वानाड सी उत्तरप्देश हाल ही में खबरों में रहा Butterfly Mine क्या है Anti-Personal बारूदी सुरंग या किन दो देशों के मद्ध युद्ध के दोरान खबरों में रही रोस और यूक्रेन यूक्रेन के Global Network of Learning Cities में सामिल भारती सहर है त्रिसूर, निलामबूर और वारंगल यूनिस्को के Global Network of Learning Cities में सामिल सहर त्रिसूर यून निलामबूर इस्थित है केरल में वारंगल इस्थित है तेलंगाना में निलामबूर त्रिसूर और वारंगल में एको टोरिज्म इस्थल के रूप में प्रसिद्ध है निलामबूर केरल वारंगल निलामबूर और त्रिसूर में भूशन उद्धोग विशेश रूप से सोंड के लिए कौन पसिद्ध है त्रिसूर। विश की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन की यात्री सेवा का उद्गाटन किस देश में किया गया है जर्मनी में। इस ट्रेन का क्या नाम है कोराडिया आईलिंट। हाली में विश सांती आयोग के गठन को किसने प्रस्तावित किया है मैक्सिको। इस प्रस्तावित आयोग में कौन तीन सदस्य होंगे प्रधानमंत्री नरेंद्रमूदी, एंटोनियो गुटेरेस और पोप फ्रांसिस। ट्रांस हिमालियन मल्टी डायमेंशनल कनेक्टिविटी नेटवर्क से कौन सिदे संबंध है नेपालयों चीन। यह नेटवर्क किस पहल का हिस्सा है बेल्ट और रोड इनिसेटिव। सेमी कंड़क्टर उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए चिप्स विधे किस देश द्वरा पारित किया गया अमेरिका के द्वरा। चिप्स का पूंड रोप है क्रिएटिंग हेल्फूल इनोवेटिव टू प्रोड़क्ट सेमी कंड़क्टर्स वर्ष 2022 में कौन सा देश सह्युक्त राष्ट सुरच्छा परिशद आतंकवाद विरोधी समीतिका द्यश्च था भारत भारत सरकाद दोरा अंतर राष्टिये रासायनिक सुरच्छा कार्ड पर किस अंतर राष्टिये संगठन के साथ सम्झोता ग्यापन हस्ताच्रित किया अंतर राष्टिये स्रम संगठन अंतर राष्टिये रासायनिक सुरच्छा गाड संबंधित है कार इस्तल पर रासायनों के सुरच्छित उपयोग से अंतर राष्टिये रासायनिक सुरच्छा कार्ड का विकास किसके द्वरा किया गया है डबली एचो और आयलो द्वरा य स्टैग लाइन के साथ दिया गया उची सिच्छण हाई लर्निंग इस सूची में किस भारती राजी को एको टोरिज महाड स्पार्ट के रूप में स्थान दिया गया है केरल इंटरपूल के अंतरश्टी बाल योन Сोचन सरंखला डाटा बेस में सामिल होने वाला और सठ्मा देश कोण बना है भारत प्रतिवर्स विश्व खेल पत्रकार दिवस का मनाया जाता है दो जुलाई को अंतरश्टी छूदु दिवस का मनाया जाता है तीस जून को यूरोपी संग ने किन देशों को उम्मीदवार का दरजा पतान किया गया है यूकरेन और मालदोगा को विस्ट के नव देशों में इस्थित कितने नए इस्थलों को यूकरेन के विस्ट जयो मंडल अभ्यारन नेटवर्क में सामिल किया गया है गेरा किन देशों के किसी इस्थल को पहली बार इस निट्वर्क में सामिल किया गया है चाड, जारजिया और जांबिया वर्तमान में विश्व जय मंडल अभ्यारन निट्वर्क में कुल कितने इस्थलों को सामिल किया गया है 738 ये 738 जयव मंडल अभ्यारन कितने देशों में स्थित हैं 134 देशों में भारत सरकार द्वारा देश भर में अब तक कितने जयव मंडल अभ्यारनों के स्थापना की गई है 18. भारत के कितने स्थानों को UNESCO के विश्व जय मंडल अभ्यारा नेटवर्क में सामिल किया जा चुका है 12. सहयुक्तराष्ट ग्लोवल काइम पैक्ट द्वारा SDG पाइनियर फार वाटर इस्टी वर्ड सिप 2022 की मानिता प्राप्त करने वाले भारती कौन है रामक्रष्ण मुक्काविल्ली किन पाँच देशों को सहयुक्तराष्ट सुरच्छा परिशद के वर्ष 23-24 के कार्याले के लिए 23 सदर से चुना गया है एकवाडोर, जापान, माल्टा, मोजांबिक और स्वीट जर्लेंड को भांग के व्यापार को वैद बनाने वाला पहला एस्याई देश कौन बना है थाईलेंड किस देश में राजविधान मंदल द्वारा डिजिटल इलेक्ट्रोनिक्स के लिए विस्व का पहला राइट टू रिपेर कानून पारित किया गया है सहुक्त राज अमेरिका अमेरिका के किस राजविधान मंदल द्वारा ये कानून पारित किया गया है निव्यार्क राजविधान मंदल के द्वारा तुर्की के आधिकारिक नाम को बदल कर क्या कर दिया गया है तुर्की किस देश में पहली डिजिटल जनगर्णा कुल छठी जनगर्णा की गई है बंगला देश में सहिक्त राष्ट महासवा ने अंतर राष्टी कदन वर्ष के रूप में घोसित किया है वर्ष दोजार तेश को वर्ष 2023 को अंतराष्टी कदन वर्ष घुशित करने का प्रस्ताव शुरू किया था भारत द्वरा सहयुक्त राष्ट द्वर्ष 2022 को घुशित किया गया और टी, जनल, मदस्य और एकवा कल्चर का अंतराष्टी वर्ष तथा सतत परवत विकास का अंतरराष्टी वर्ष, अंतरराष्टी ग्लास वर्ष, सतत विकास हेत मूल भूत विज्ञान का अंतरराष्टी वर्ष सहिंक तुराष्ट द्वारा वर्ष 2024 को घुसित क्या गया है उंटो का अंतरराष्टी वर्ष अजितु होगा गांधी नगर गुजरात में विस्वस्वास्त संगठन द्वारा पारंपरिक चिकित्सा के लिए अपना वैस्विक केंद्र किस सहर में खोला गया है जाम नगर गुजरात में इसीन शिखर समेलन 2030 का आएजन कब किया गया 10 से 11 मैं 2030 वर्ष दोजातेश में इस सिखर समेलन का आजन कहां किया गया इंडोनेसिया में इस सिखर समेलन का या कौन सा संस्क्रण था बैयालिस्वान इस सिखर समेलन की थीम क्या थी Asian Matters Episindrome of Growth Asian का फुल फारम है Association of South Asian Nation वर्ष दोजातेश का आसियान सिखर समेलन किस देश की अध्यक्षता में आजुद किया गया इंडोनेसिया मसीन कैंसी दोजातेश सिखर समेलन का आजन कहां किया गया है दुबई UAE में यह समेलन किस प्रोध्धोगी की पराधरित है क्रतिम बूध्धिमत्ता पर किस देश की मेजबानी में पहले वैस्विक बहुत सिखर सम्मेलन का आउजन किया गया भारत पहले वैस्विक बहुत सिखर सम्मेलन का आउजन कब किया गया 20 से 21 अपरेल 2013 नई दिल्ली में किसने पहले वैस्विक बौध सिकर समयलन का उधगाटन किया प्रधान मंत्री नरिंद्र मोधी ने, किसके सयोग से किंद्री सांस्कृतिक मंत्रालाय ने इसका आयुजन किया अंतराश्टी बौध परिसंग, दो दिवसी प्रथम वैस्विक बौध सिकर समयलन 2023 का विशय क्या है, Responses to Contemporary Challenge, Philosophy to Practice, किस जगह अफगानिस्तान के संबन्द में दूसरी चत्तुर भुजबैठक आज़ित हुई है, समरकंद उजबेकिस्तान में, अफगानिस्तान के संबन्द में दूसरी चत्तुर भुजबैठक किसके बीच आज़ित हुई है, इरान, रोस और चीन यों पाकिस्तान के बीच, अफगानिस्तान के संबन्द में पहली चत्तुर भुजबैठक कहा आज़ित हुई है, दूसामबे तजाकिस्तान में, पांचवां इंडिया यू के होम अफेस डायला कहां अउजित किया गया नई दिल्ली में भारत फ्रांस व्यापार सिखर सम्मेलन 2023 का अउजिन कहां किया गया है पेरिस फ्रांस में इस सिखर समयलन का आउजन कस आउसर पर किया गया भारत फ्रांस में त्री के पच्चिस वर्स पूरे होने पर भारत की G20 की अध्यष्ता में G20 विज्ञान सिखर समयलन का आउजन कहा किया गया त्रिकुरा अगरतला में जी टूंटी विज्ञान सिकर सम्मिलन 23 का विशय क्या है हरित भविष्ट के लिए सुच्छ उर्जा आपदा प्रतरुधी अवसान नचना पर अंतर राष्टी सम्मिलन कहां उजित किया गया नई दिल्ली में वर्ष 2030 में आज़ित यहां अंतर राष्टी सम्मिलन इसका कौन सा संस्क्रण है पांचमा संस्क्रण वर्ष 2030 के लिए सम्मिलन की थीम क्या है डिलीवरिंग रेजिलेंट अंड इंक्लिूसिव इंफ्रास्टेक्चर किस देश की अद्धिस्ता में S.C.O. सिखर सम्मिलन 2023 का आज़िन किया गया किया जाएगा भारत S.C.O. सिखर सम्मिलन 2022 कहां आज़ित किया गया था समरकंद वुजवेकिस्तान में कौन सा देश संगाई सयोग संगठन का समवाद साचेतार बना है साउदी अरब मई 2023 में S.C.O. के समवाद भागिदार कौन बने है कुवेत मालदेव में मार पथा UAF सहयोग तराष्ट जल सम्मिलन 2023 कहां आज़ित किया गया निव्यार्क यूएस में 227 विकास सिखर सम्मिलन का आज़िन कहां किया गया नई दिल्ली भारत में 227 विकास सिखर सम्मिलन 2023 की थिम क्या है सामोहिक कारवाही के लिए 27 विकास और जलवायू लचीलापन को मुख धारा में लाना यह किसका प्रमुख वारसिक कारकरम है उर्जा और संसादन संस्थान टीरी का भारत में बिम स्टेक उर्जा केंदर के स्थाबना कहां की जाएगी बैंगलूरू इस्थित केंदरी विद्धुत अनसंदान संस्थान परिसर में बिम स्टेक उर्जा केंदर का पहला कारेकारी निदेशक किसी नामित किया गया है घंस्याम प्रसाद को बिम्स्टेक में सामिल देश हैं बांगलादेश, भूटान, भारत, मियम्यार, नेपाल, स्रीलंका और थाइलेंड प्रथम I2-U2 बिजनेस फोरम का आजन कब किया गया 22 फरवरी 2013 को इसका आजन कहां किया गया अबूधावी UAE में इसमें कौन सा प्रतने धुत किसने किया दंबू, रवी, सचिव, विदेश मंत्राले I2-U2 में कौन से देश सदस्य हैं इसराइल, भारत, सहुकत अरब, अमीरा तता सहुकत राज, अमीरिका इस समेलन के दोरान भारत किसका सदस्य बना है एग्रिकल्चर इनोवेशन विशन फार क्लाइमेट्स का बारवी विश्व हिंदी समेलन 2013 की मेजबानी किस देश दोरा की गई फिजी के दोरा WHC 2023 का आयोजन किसके दोरा किया जाएगा विदेश मंत्राले भारत दोरा फिजी सरकार के सहयोग से WHC 2023 का मुखिफी से क्या है हिंदी पारंपरि ज्यान से क्रतिम मेगा तक संगाई को आपरेशन और्गनाइजेशन फिल्म फेस्टिवल का आयोजन कब किया गया 27 से 31 जिन्वरी 2023 के मद्धे इसका आयोजन कहां किया गया मुंबई में इसका आयोजन किसके दोरा किया गया सूचना एम प्रसान मंत्राले भारत सरकार दोरा जैव विद्धता पर अभी समय के पच्छ कारों के समयलन की पंद्रवी बैठक का दूसरा भाग कहा अउजित किया गया मौन्टेल कनाडा में समयलन का आयोजन कब से कब तक किया गया 7 से 19 दिसमब 2022 के मद्धे समयलन का पहला भाग कब आउजित किया गया था 12 से 15 अक्टूबर 2021 कौप 15 की अद्धिस्ता में आउजित किया गया चीन समयलन में काउन सा फ्रेमवर्क सुईकार किया गया कुन मिंग मौन्टेल वैस्विक जै विजिता फ्रेमवर्क C.B.D. का कौप 14 कहा आउजित किया गया था सर्म अलसेख मिस्र 2018 में CBD COP16 का आयोजन कहां किया गया तुर्की वर्ष 2024 में नवीं विश्व आयरवेद कांग्रेस और आरोगे एक्सपो 2022 का आयोजन कहां किया गया पनजी गुवा में इसका आयोजन कब किया गया आठ से 11 दिसंबर 2022 के मद्धे करतिम बुद्धिमक्ता परवैस्विक साजेदारी का तीसरा सिखस्मेर कहां जित किया गया टूकियों जापान में जी पी ए आय को आधिकारिक तोर पर लांच किया गया था जून 2022 में वर्तमान में जी पी ए आय सदस्यों की संख्या कितनी है उन्नीस भारत ने अगले एक वर्स के लिए जी पी ए आय परिसद की अधिक्षता किस देश से ग्रहन की है फ्रांस CITES पर पत्रकारों के समीलन की उन्नीसमी बैठक कायोजन कहां किया गया पनामा सिटी पनामा में CITES का पूर्ण रूप है वनों के विलुप्त प्राय जन्तों और वनस्पतियों के अंतर राष्टी कारोबार पर अभिसमय वर्तमान में CITES में सामिल देशों की संख्या कितनी है एक सो चौरासी 27 सहिवत राष्ट जलवाय परिवतन समीलन का आउजन किया गया है सर्म अलसेख मिस्र में G20 सिकर समीलन का आउजन किया गया है बाली इंडोनेसिया में G20 सिकर समीलन का विसे हैiover together, recover strong भारत ने G20 की अध्यक्ता किस 53 से ग्रहंड की थी? एक दिसंबर 2022 से G20 शिखर सम्मिलन पहला वर्ष दोजार अठाइस USA, सोलवा वर्ष दोजार एकिस इटली, अठारवा वर्ष दोजार तेईस भारत में नवा आसियान भारत सिखर सम्मिलन कहां व्यूद किया गया? नौम पिन कमबोडिया में सम्मिलन में भारती प्रतिनीधी मंडल का नेतरुत किस ने किया उप्राष्टपती जगदीप धन खड़ने Global Youth Climate Summit का आयोजन कहां किया गया? बांगला देश में इंटरपूल की 90-वी महासभा का आयोजन किया गया? नई दिल्ली में वर्ष 2022 से पूर भारत में इंटरपूल की महासभा का आयोजन कब किया गया था? वर्ष 1997 में 25 वर्ष पूर वर्ष 2023 में इंटरपूल की 91 महासभा का आयोजन कहां होगा? वियाना आश्ट्रिया में अंतर राष्टी सौर गठवंधन की पांचमी आम सभा का वर्चुल आयजन किया गया 17 से 20 अक्टूबत 2022 के मद्ध है UNESCO M-O-N-D-I-A-C-U-L-T 2022 विश्व समेलन के तीसरे संस्क्राण का आयजन कहां किया गया मैक्सिको में इस समेलन को आयजित किया गया सहिक्त राष्ट सैच्छिक वैज्यानिक और सांस्क्रति संगठन UNESCO के दोरा M-O-N-D-I-A-C-U-L-T-20 समेलन का सरुपथम आयजन किया गया था वर्च 1982 में 25 में ग्लोबायल इंडिया समेलन का आयजन कहां किया गया है आगरा उत्तर प्रदेश में समेलन के दोरान किस प्रमुक संगठन का सबारम किया गया E-C-I-POM-O-I-L संगठन का गठ बंधन का पहला अद्देच्छिक से चुना गया है अतुल चत्रवेदी को 22 संगाई सयोग संगठन सिखर समेलन कहां अजित किया गया समरकंद उजबेकिस्तान भारत की तरफ से संगाई सयोग संगठन सिखर समेलन में किसने भाग लिया परधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने S.C.O. 21 सिखर समेलन 2-7 तजाकिस्तान वर्ष 2021 में S.C.O. का तेस्वा सिखर समेलन भारत में वर्ष 2023 में वर्ष 2022 तेसे तो संगाई सयोग संगठन का अद्देश्ट है भारत भारत जापान टू प्लस टू मंत्रिस्तरी समवाद का आज़न कहां किया गया है टोकियो जापान में यहां इस समवाद का कौन सा संस्क्रण था दूसरा राष्ट मंडली संसदी सम्मेलन कब से कब तक आज़ित किया गया 20-26 अगस्त 2022 इसका आयोजन कहां किया गया हैली कैफेक्स कनाड़ा में संस्क्रण कौन सा था 65 समुद्री जय विविजता के सनच्षण है तो अंतर सरकारी सम्मेलन के पांचमें सत्रका आयोजन किया गया है न जेद्या सुरच्छा और विकास सिखर सम्मेलन कायोजन कहां किया गया है साओधी अरब में इस सम्मेलन में किसने भाग लिया खाड़ी सहयोग परिस्द के सदस मिस्र इराक और जार्डन अमेरिका ने आई-टू-यू-टू सासना देच्छों के पहले आभासी सिखर सम्मेलन कायोजन कब किया गया 14 जलाई 2022 को पहला आई-टू-यू-टू पहल में सामिल देश है भारत इसराइल, USA और UAE यहाँ आई-टू का अर्थ है भारत और इसराइल आई-टू का अर्थ है सह्युक्त राज अमेरिका और सह्युक्त अर्व अमीराथ पहले आई-टू-यू-टू अभासी सिखर सम्मेलन में किस योजना की गोशना की गई भारत में एकिकरत फूड पार्क की विश्व सांती मंच के किस संस्क्रण का अई-टू किया गया है दस्वी इसका अई-टू कहां किया गया बीजिंग चीन में अई-टू किस विशे के तहत किया गया प्रिजर्विंग इंटरनेशनल इस्टेबेलिटी कॉमनलिटी, कॉन्प्रेहंसिवनेश एंड को आपरेशन हाल ही में सहयुक्तराष्ट महासागर समेलन 2022 कहां शुरू हुआ लिस्बन पूर्थगाल में इस समेलन की सह मेजवानी किसके दोरा की गई केन्या और पूर्थगाल के दोरा सहयुक्तराष्ट महासागर समेलन की सतत विकास लचसे सम्मद्ध है लच्च 2014 48-वा जी सेवन सिखर समेलन आयजित किया गया 26-28 जून 2022 के दोरान 48-वा जी सेवन सिखर समेलन का आयजित किया गया स्लास एलमाउ बेवेरियं अलपस जर्मनी में जर्मनी द्वारा 48 में G7 सिखर सम्मेलन में अतिती देशों के रूप में आमंत्रित किया गया अर्जिंटीना, भारत, इंडोनेसिया, सिनेगल, दक्षिन अफरीका को वर्ष 2023 में G7 सिखर सम्मेलन का देश कौन था जापान राष्ट मंडल सासना देश्यों की 26 में बैठक 2022 में किन दो अफरीकी देशों को सदस्य के रूप में राष्ट मंडल में सामिल किया गया गया गैवान और टोगो को वर्ट मान में राष्ट मंडल सदस्य देशों की कुल संख्या केतनी हो गई है, 56 CHOGM 2022 का आउजन कहां किया गया है किगाली रवांडा में इसकी अध्यस्ता किसने की पाल कमा कगामे ने पाल कगामे किस देश के राष्टर पती हैं रवांडा के भारत ने किस देश के साथ मा राष्ट मंडल राजनाईक अकादमी कारिकरिम की घोसना की है यूके भारत के आम के निर्याद को बढ़ावा देने के लिए मैंगो फ्रेश्टिवल 2022 का आउजन किस देश में किया गया बहरीन की राजधानी मनामा में बहरीन में आम महत्सों का आज़िन किसके दोरा किया गया है क्रस्य और प्रसंस्क्रत खद उत्पादन निर्याद विकास प्राधिकरन के दोरा किस देश ने युवा सांसदों के वैस्विक सम्मिलन की मेजबानी की है मिस्र इस सम्मिलन का कौन सा संस्क्रण आज़ित किया गया है आठवा IISS सांगली ला धायलाग एसिया का प्रमुख रच्छा सिखर सम्मिलन कब आज़ित किया गया 10 से 12 जुन 2022 को इसका आज़ित कहां किया गया सिंगापुर में समिट आफ दी अमेरिकास 2022 की मेजबानी किस सहर ने की लास एंजिल्स अमेरिका ने यूएस बेस्ट कंसल्टिंग फर्म मौर्निंग कंसल्ट दौराजारी ग्लोबल लीडर अप्रूवल रेटिंग के अनुसार विश्व के सबसे लोग प्रिनेता कौन है भारतिय प्रधान मंत्री नरिंद्र मूदी 78 प्रतिसत अप्रूवल रेटिंग के साथ UK के स्थित्पे Business and Human Rights Resource Center दौराजारी एक रिपोर्ट के अनुसार वर्स 2022 में मानवा, धिकार और स्रम कार्यकरताओं के लिए विश्व का सबसे खतरनाक देश कौन है ब्राजील 63 हमले इस रिनी में दूसरा सबसे खतरनाक देश कौन है भारत 54 हमले विश्व प्रेश सुच कांग 23 किसके दौरा जारी किया गया है रिपोर्ट्स विदाउट बार्डर्स के दौरा यहाँ इस सुच कांग का कौन सा संस्कर्थ था 21 सुच कांग में कितने देशों, छेत्रों को सामिल किया गया है 180 असी, सूचकांक में पहले इस्थान पर कौन सादेश है, नार्वे, दूसरे और तीसरे इस्थान पर कौन सादेश है, क्रमसा, आयलेंड और डेन्मार्क, सूचकांक में अंतिम इस्थान पर कौन सादेश है, उत्तर कोरिया, 182 इस्थान पर, सूचकांक में भारत की रेंग कि थी एक सूचासवाँ, स्कोर एक थालिस, आर्थिक सुतंतरता सुचकांग 2000, तेस में सिर्ष देस कौन है इसृचकांग में भारत की रेंकिंग कितनी है 131, सुचकांग में कुल कितनी देस सामिल हैं 184, यह समिट का कौन सा संस्क्रण था? नमा संस्क्राण बिम स्टेक ने अपना कौन सा इस्थापना दिवस मनाया है पच्चीसवा बिम स्टेक का पूर्ण रूप है बहुँ छेत्री तर्गनिकियों आर्थिक सहयोग के लिए बंगाल की खाड़ी पहल पच्चीसवे इस्थापना दिवस समारो कायजन कहा किया गया है धाका बंगलादेश बिम स्टेक के सदस देश हैं बंगलादेश भूटान भारत मयम्यार नेपाल स्रिलंका और थाईलेंड इस सुचकांग को कौन जारी करता है दा हेरिटेश फाउंडेशन सहुक्त राष्ट जनसंख्या कोस के नविनतम आकणों के अनुसार भी सुका सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश कौन है भारत भारत ने पीछे किसे पीछे छोण कर सीर्थ इस्थान हासिल किया है चीन को भारत की जनसंख्या है 142.86 करोड जबकि चीन की जनसंख्या है 142.57 करोड यू एन दौरा जारी दा स्टेट आफ वर्ड पाप्लेशन रिपोर्ट 2013 का सीर्षक क्या है 8 बिलियन लाइव्स इन फाइन फाइन पॉसिबिलिटीज दा केस फार राइट्स एंड चाइस यू एस एक आई एस ए कारिकरम के तहद भारत को किस स्रीनी में रखा गया है स्रीनी वन में आई एस एक आपून रूप है इंटरनेशनल एविएसन सेफ्टी असेस्मेंट टाइम पत्रिका दौरा जारी सो प्रदभाव सारी लोगों की सूची 23 में सहरुख खान को किस स्रीनी में सामिल किया गया है आइकॉन एस एस राजा मोली को किस स्रीनी में सामिल किया गया है पाइनियर वर्ड आफ इस्टेटिक्स दोरा साजह की गई सबसे आपराधिक देशों की रंकिंग में सीर्स इस्थान पर है वेनू जुएला रंकिंग में दूसरे और तीसरे स्थान पर कौन सा देश है अक्रमसा इंद्रा गांधी अंतराष्टी हवाई अड्डा नई दिली इंद्रा गांधी हवाई अड्डे को कौन सी रैंक प्राप्त हुई है नवी विश्व का सबसे विस्थ हवाई अड्डा कौन सा है हर्ड स्वीड जैक्शन अटलांटा अंतराष्टी हवाई अड्डा फ्रीडम हाउस द्वारा जारी फ्रीडम इन द वर्ड दोजार तेईस रिपूर्ट के अनुसार विश्में सरवादिक गयर सोतंत्र देश छेतर का दरजा किसे प्राप्त हुआ है दक्षिडी सुडान सीरिया यूंग तिब्बत को पासपूर्ट सुचकांक 2023 किसके द्वारा जारी किया गया है और्टन कैपिटल वित्ये सलाहकार सेवा फर्म के द्वारा सुचकांक में भारत की रेंग कितनी है 144 वा कुल निन्यान बेदेश वर्स 2022 के सुचकांक में भारत की रेंग क्या थी 138 वा सुचकांक में पर्थम इस् रिपोर्ट के अनुसार 20 को कितने प्रतिसत आबादी के पास उरचित प्याजल उपलब्द नहीं है 26 प्रतिसत वर्ष 2016 में कितनी वैस्विक सहरी आबादी पानी की कमी का सामना कर रही थी 93.3 करोड इसके वर्ष 2050 तक कितना होने का अनुमान है 1.7 से 2.4 अरब विश्व प्रसन्यता रिपोर्ट 2023 किसके द्वारा जारी की गई है सैंक प्राष्ट सदत विकासमाधान नेटवर्क के द्वारा विश्व प्रसन्यता रिपोर्ट 2023 इस रिपोर्ट का कौन सा संस्क्रण है 111 संस्क्रण इस रिपोर्ट के अंशार विश के सीरिस 3 कुषाहल देश कौन कौन से हैं? करमसा फिन लेंड, डेन्मार्क, आइसलेंड इस रिपोर्ट में नियमतम स्थान प्राप्त करने वाले देश हैं करमसा अफगानिस्थान 137 इस्थान पर लेवलोन 136 इस्थान पर विस्व प्रसंदता रिपोर्ट 2030 में कुल कितने देश सामिल हैkek 137 देश सामिल है वर्ड्स ग्रjor अटेश्ट प्लेसेज दोً अज़ा तेश रिपोर्ड को किस ने जारी किया था टाइम मैगजीन ने इसमें विश्व के कितने इस्थानों को सुची बद किया गया है पचास इसमें भारत के किन इस्थानों को सामिल किया गया है मैयूर भंज जिला ओडिसा तथा लग्दाख को ACI Airport Council International के अनुशार वर्ष 2022 में कौन सा भारती हवाई अड़ा विश्व के सीरिस दस सबसे विस्थ हवाई अड़ों की सुची में सामिल हो गया है इंद्रा गांधी अंतरराष्टी हवाई अड़ा नहीं दिली इंद्रा गांधी हवाई अड़े को कौन से रेंग प्राप्थ हुई है नवी विश्व का सबसे विस्थ हवाई अड़ा कौन है हर्ट हर्ट स्विल्ड जेक्शन अटलांटा अंतरराष्टी हवाई अड़ा फ्रीडम हाउस द्वराजारी फ्रीडम इंदावर्ड दोजार तेस रिपोर्ट के अनुसार विस्थ में सरवादिक गयर सुतंत्र देश चितर किसी प्राप्थ हुआ है दच्छनी सुडान सीरिया एं तिबबत पासपोर्ट सुचकांक दोजारी किया गया है और टन कैपिटल वित्य सलाहकार सेवा फर्म सुचकांक में भारत की रेंक कितनी है 144 वा कुल 99 देश वर्स 2022 के सुचना अनुसार वर्स 2022 के सुचकांक में भारत की रेंक क्या थी 138 वी सूच कांक में पर्थम इस्थान पर कौन सा देश है सहुक्त अरब अमीरात यू एन विश्व जल विकास रिपोर्ट दोजार तेश किसके द्वारा प्रकासित की गई है यूनेस्को के द्वारा रिपोर्ट के अनुसार विश्व को कितने परत्षत आवादी के पास सुरच्चित पेजल उपलब्ध नहीं है 26 परत्षत वर्ष 2016 में कितनी आवादी सहरी आवादी पानी की कमी का सामना कर रही थी 93.3 करोड इसके वर्ष 2050 तक कितना होने का अनुवान है 1.7 से 2.4 अरब विश्व परसन्यता रिपोर्ट 23 किसके दोरा जारी की गई है सहिंगत राष्ट सतत विका समाधान नेटवर्ग के दोरा विश्व परसन्यता रिपोर्ट 23 इस रिपोर्ट का कौन सा संस्क्रण था 11 संस्क्रण इस रिपोर्ट के अमशार विश्व के कितनी विश्व के सीर्श तीन खुशाल देश कौन-कौन से है कमसा फिन लैंड, डेनमार्क और आइसलैंड इस रिपोर्ट में निम्तम इस्थान पर इस्थान प्राप्त करने वाला देश कौन सा है कमशा अफगानिस्तान 1917 इस्थान पर लेवनान wob 136 इस्थान पर लाश सेरा लिओन 625 इस्थान पर विश्व प्रसन्यता रिपोट 223 में भारत का कौन सा इस्थान है 126 इस्थान है 137 इसों इसूच कांग में वर्ष 2022 में भारत का इस्थान क्या था 136 विस्व प्रसंदता रिपोर्ट 2030 में कुल कितने देश सामिल हैं? कुल 137 देश वर्ड्स ग्रेटेस्ट प्लेसे दोजाद 30 रिपोर्ड को किसने जीता है? टाइम मैगजीन ने इसमें विस्व के कितने इस्थानों को सूची बद किया गया है? पचास इसमें भारत के किन इस्थलों को सामिल किया गया है? मैयूर भंजिला ओडिसाद अथलता को वैस्विक आतंकवाद सूचकांग 2030 किसके द्वारा जारी किया गया है? इंस्टिटूट फॉर एकोनोमिक्स और पीस के द्वारा वर्ष 2030 में इस सूचकांग का कौन सा संस्क्रण जारी किया गया? दसवा संस्क्रण वर्ष 2030 में इस सूचकांग में कितने देश शामिल है? 163 इस सूचकांग में आतंकवाद से सरवादिक प्रभावित देश कौन सा है? अफगानिस्तान स्कोर 8.822 वैस्विक आतंकवाद स का इस्थान कौन सा है इसको Carn zien 175 कि सबिस्ति वर्ष डोज़़बास स्थान था देम्मक्रेसी रिपोट 2030 डिफाइड डिफाइड इन दा क्से आप आटो-। प्रागवे का राष्ट पती किसे चुना गया है सेंटियागो पेना किस देश को FATF की ग्रे सुची में जोड़ा गया है दश्चिन अफरिकायों नाइजेरिया FATF का पूर्ण रूप है पूर्ण रूप क्या है Financial Action Task Force अंतराश्टी बौध्धिक संपदा सुचकांग 23 में भारत को कौन सा इस्थान प्राप्त हुआ है 42 इस सुचकांग में कुल किदने देश शामिल है पच्चपन या सुचकांग किसके द्वरा जारी किया जाता है U.S. चेंबर साब कामर्स के द्वरा किस देश का अंतराश्टी बौध्धिक संपदा सुचकांग 23 में पर्थम इस्थान है सेयोकतराज अमेरिका का पैंगलूरू क करनाटक पैंगलूरू शहर में 10 की में दूरी तैय करने में अस्तन कितना समय लगता है 29 मिनट और 10 सिकन्ड रिपोर्ट के अनुसार विर्श का सबसी धीमा सहर कोणचा है लंदन UK 36 मिनट 20 सिकन्ड में 10 किलो मीटर की दूरी सूची में सामिल भारत के अन्य शहर हैं पुने रेंक 6, दिल्ली रेंक 24, मुंबई रेंक 47 किस भारती विस्विद्ध्यले को विस्व का पहला Living Heritage University का दर्जा दिया जाना प्रस्तावित है विस्व भारती विस्विद्ध्यले पस्चिम बंगा यह दर्जा किसके दौरा दिया जाएगा यूनिस्को के दौरा Global Fire Power Index 2030 में भारत का इस्थान है चवथा जन्वरी 2030 में जारी Global Fire Power Index 2030 में सीर्ष इस्थान प्राप्त हुआ है अमेरिका को हैनले पास्पूर्ट सूचकांग 2030 Q1 जारी किया गया हैनले एंड पार्टनर्स के दौरा हैनले पास्पूर्ट सूचकांग 2030 Q1 में पहले स्थान पर है जापानेम सिंगापूर वीजा मुक्त स्कोर 192 हैनले पास्पूर्ट सूचकांग 2030 Q1 में भारत का इस्थान है बयास्वा वीजा मुक्त स्कोर 60 QS Best Student Cities रैंकिंग 2030 में पहले स्थान पर लंदन स्कोर 100 दूसरे स्थान पर म्यूनिक स्कोर 95.1 तीसरे स्थान पर स्योल स्कोर 95.1 चौथे स्थान पर जियूरिक स्कोर 95 इस रैंकिंग में भारत के सर्वोज रैंकिंग वाले सहर कौन कौन से हैं 103 मुंबई स्कोर 48 114 रैंकिंग पर बैंगलूरू स्कोर 42.9 125 रैंकिंग चिन्ने स्कोर 37.3 139 नमबर पर दिल्ली है स्कोर 36.2 Working Times and Work Life Balance Around the World सीरिशक से रिपूर्ट किसके दौरा जारी की गई है अंतराश्टी स्रम संगठन के दौरा वर्स 2022 में 14 विसु की सव सरवादिश सक्च साली महिलाओं की सूची में किस संसक्रंड कुजारी किया गया है 19 में सूची में सामिल 30 कौन सीर्श तीन महिलायैं हैं सूची में कुल कितनी भारती मैलाओं को सामिल किया गया है 6. किस अमेरिकी पत्रिका दौरा एसिया की Heroes of Philanthropy 2022 सूची को जारी किया गया है Forbes यह इस सूची का कौन सा संस्क्रण है 16 सूची में किन तीन भारतीयों को स्थान पतान किया गया है गौतम अडानी, सिवनाडर, असोग सुता को ICAO की Global Aviation Safety Ranking में भारत ने कौन सा स्थान प्राप्त किया है 48 इस रैंकिंग में सीर्थिस्थान किस देश को प्राप्त हुआ है सिंगापुर को World Population Prospects 2022 रिपोर्ट किसके दौरा जारी की गई है सहुक्त राष्ट सचवाले के आर्थे के उन सामाजिक मामनों के विभाग की दौरा World Population Prospects 2022 के सूचना अनुसार विश्व की जनसंख्या कि दिनी हो गई है 8 अरब Day of Earth Billion कम मनाया गया Day of 8 Billion कम मनाया गया है 15 November 2022 को प्रतिकात्मक रूप से आठ अरब में विक्तिका जन्म की देश में माना जाता है फिली, पॉस, मनीला फिलिपिन्स, मनीला ट्यूएस एसिया यूनिवस्टी रैंकिंग दोजाथ 23 का जारी करता कौन है कौयकरली कौयकरली साइमन्स रैंकिंग में 33 प्रदर्शन करता संस्थान है सामिल भारती संस्थान है क्रमसा आईएटी बामबे 40-वे नंबर पर आईएटी दिल्ली 46 वे स्थान पर कौल रैंकिंग में कितने भारती संस्थानों को सामिल किया गया है 118 Times Higher Education World University Ranking 2030 के अनुसार भारती विश्विद्यालों में सरुषेश इस्तान किसे पतान हुआ है भारती विज्यान संस्थान बैंगलूरू Times Higher Education World University Ranking 2030 में विश्वेश में सरुषेश इस्तान किसे प्राप्त हुआ है आक्सफोर्ड उनिविश्टी लगातार सात्वी बार जारी किया गया है पंदर में इस संस्करम का सीर्षक है नौाचार संचालित सम्व्रत दिकाव भविश्य क्या है कि Its कStar कमे कूझ कितनी देशों को सामिल किया गया है 132 इस सूचकान क में किस देश को सीर्थ इस्तान प्रदान किया गया है स्वइड immense geben इस सुचकांग में अंतिम इस्थान पर कौन सा देश है? गिनी रेंकिंग 132. इस सुचकांग में भारत को कौन सी रेंक पदान हुई है? 40.4, 36.6. ISMO के आधार पर भारत को किस रिणी में सामिल किया गया है? निम्न मध्यम आयसिंडी. इस स्टेट आफ दा एजूकेशन रिपोर्ट पर इंडिया 2022 किसके द्वारा जारी की गई है? यूनेशको के द्वारा. यह इस वार्षिक रिपोर्ट का कौन सा संस्क्रण था? चोथा. वर्ड सिटीज रिपोर्ट 2022 को किसके द्वारा जारी किया गया है? यूनाइटेड नेशन्स हैबिटेट के द्वारा. रिपोर्ट के अंसार वर्ष 2035 तक भारत की सहरी अबादे कितनी होने का अनुमान है? 6.75. पंद्रा जुन 2022 को 34 में विश्व परतिस परधात्मक रैंकिंग जारी की गई है इंस्टिटूट फॉर मैनेजमेंट डेवलेप्मेंट द्वारा. आइमडी विश्व परतिस परधात्मक रैंकिंग 2022 में रैंक पतान की गई है विश्व की 63 अर्थिवस्थाओं को. आइमडी विश्व परतिस परधात्मक रैंकिंग 2022 में परतम इस्थान प्राप्त हुआ है डेनमार्क. आइमडी विश्व परतिस परधात्मक रैंकिंग 2022 में भारत का इस्थान रहा है 37. प्रति वर्स वैस्विक 37 सुचकांग का प्रकाशन किया जाता है इंस्टिटूट फ पखुजियो ने सब्सक्रों है आट चैंहिंदेदंग्य ओंदम्रों चाहिए असे पूर्ट पस्थ्य एस नहसे क्ष़िक्त है हो है क्या वेृषविक्वुक्षानथि सलिब्ग्य आ sabes लेंध्च सांति सूचकांग 2022 में 163 देशों की सूची में भारत का इस्थान है 135 एसिया पैस्विक सस्टेनेबिल्टी लेड़ सिटीज इंडेक्स के अमसार सीर्ष 20 सहरों की सूची में भारत के कितने सहर सामिल है चार ये चार सहर कौन कौन से हैं बैंगलूरू, चौद्वा, दिल्ली, सत्रवा, हैदराबाद, अठारवा और मुंबई, बीस्वा इस सूचकांग को किस के द्वारा जारी किया गया है नाइट फ्रेंक के द्वारा इस सूचकांग में सीर्ष सिस्थान पर कौन सा सहर है सिंगाप सूचकांग के अच्छा सबसे खराब रहने योगी सहर कौन सा है दमिस्क सीरिया 122 में इस्थान पर है भारत के सबसे अच्छे रहने योगी सहर है नई दिल्ली 112 में स्थान पर एम मुंबई 170 में स्थान पर स्काइट्रेक्स वर्ड एरपोर्ट अवार्ड 2022 में किस इंटरनेशनल एरपोर्ट को विश्व का सर्वशेष्ट एरपोर्ट चुना गया है हमद इंटरनेशनल एरपोर्ट दोहा कतर Skytrex World Airport Awards 2022 में किस भारती एरपोर्ट को भारत और दक्षिन एसिया का सर्वशेष्ट छेत्री एरपोर्ट का खिताब दिया गया है कैमपो गोड़ा अंतराश्टी हवाई एड़ा बैंगलूरू को बिटिस कंपनी कौरेली साइमन्स दौरा QS World University Ranking 2023 का उनिस्वा संस्क्राइब जारी किया गया है 8 जून 2022 को QS World University Ranking 2023 में कितनी भारती संस्थाओं को सामिल किया गया है QS World University Ranking 2023 में विश्ट के सीर्स 220 विश्ट विद्धाले में सामिल तीन भारती संस्थान है IIT बामबे एक सो बात्वे स्थान पर IIT दिल्ली एक सो चमात्रे स्थान पर तथा IIT बेंगलूरू 155 इस्थान पर QS World University Ranking 2023 के अमसाल लगातार 11 विश्ट का सरवसेश्ट विद्धाले है में सा चुशेट्स इंस्टिटूट आफ टेक्नोलोजी अमेरिका QA रिपोर्ट जिसके दर सतत विखास लच्चों को प्राप्त करने की दिशा में प्रतेक देश द्वारा की गई प्रगती का आकलन किया जाता है रिपोर्ट है इस सहिंत रास्ठ सतत्प विखास समाधर नेट वर्क द्वारा объяс 22 जारी की गई 2 जून 2022 को सतत विकास रिपोर्ट 2022 में कितने देशों के लिए सतत विकास लच्छ सुचकांग प्रस्तुत किया गया है 163 देशों के लिए सतत विकास रिपोर्ट 2022 का केंदरिये विशह है संकट के साथ विकास तक SDG वर्ष 2030 और उसके आगे के रोड मैप के रूप में सतत विकास रिपोर्ट 2022 में प्रस्त सुचकांग में प्रथम तीन इस्थान प्राप्त करने वाले नार्डिक डेश हैं करमसा फिन लेंड डेर्मार्क तथा स्वेडन सतत विकास लच्च सुचकांग 2022 में भारत की रेंख है 121 इसकोर 60.32 पहर्यामन प्रदर्सन सुचकांग 2022 किसके द्वारा जारी किया गया है येल सेंटर फार इन्वार्मेंटल ला एंड पॉलसी तथा कम कोलंबिया उनिवस्टी द्वारा इस सुचकांग में कुल कितने देशों को रेंखेक पदान की गई है 180 इस सुचकांग में प्रथम इस्थान पर कौन सा देश है डेनमार्क स्कोर 77.9 इस सुचकांग में भारत की रेंखिंग क्या है 180 अंतिम इस्थान इस सुची में इस्थान संस्थानों को सामिल किया गया है इस सुची में सामिल भारत के पांच संस्थान कोण कोण से है इंडियन इंस्टिटूट आफ साइंस बयालिसमे इस्थान पर JSS Academy of Higher Education and Research मैसूर 65 इस्थान पर IIT रोपड और 60 इस्थान पर IIT इंदोर 87 इस्थान पर रथा IIT गांधी नगर 120 में इस्थान पर US Chambers of Commerce के 294 मेती केंदर द्वारा सर प्रफम अंतराष्टी बौधिक समपधा सोचकांग जारी किया गया है वर्ष product 2012 में अंतर राश्टी बौद्धिक संपदा सूचकांग दोजा तेज ग्यारवा संसक्रन जारी किया गया फरवरी दोजा तेज में अंतर राश्टी बौद्धिक संपदा सूचकांग दोजा तेज में पर्थम इस्थान प्राप्थवा है सहिव कराज अमेरिका को अंतर अश्टी बहुत धिक संपदा सूचकांग 2013 में भारत का इस्थान है बयालिस्वाँ 15 फरवरी 2013 को इस वारिसिक सूचकांग का बारवा संस्कन जारी किया गया टाम ट्रेफिक इंडेक्स का टाम ट्रेफिक इंडेक्स 2022 की तहत यातायात इस्थिती का विबरन प्रस्तुत किया गया है 56 देशों के 390 शैरों का टाम ट्रेफिक इंडेक्स 2021 की अनुसार वर्ज 2022 में सबसे ज्यादा यातायात संकुलन वाला शेर है लंदन, युके टम टम ट्रैफिक इंडेक्स 2022 के अनुसार वर्ष 2022 में याता याद संकुलन के इस्तर के संदर्व में 20 के सीस 10 शहरों में सामिल भारती शहर हैं बैंगलुरू दोसरा दथा पूरे चठे स्थान पर डेमो क्रेसी इंडेक्स रिपोर्ट 2022 को जारी किया गया टेमो क्रेसी इंडेक्स रिपोर्ट 2022 को जारी किया गया है दा एकॉनोमिस्ट इंटिलिजेंस यूनिट ई आई यू द्वारा रिपोर्ट को प्रकासित किया जा रहा है बस 2006 रिपोर्ट में कितने देशों छेत्रों में लोकतंत्र की स्थिती का वुल्डन किया गया है 165 सुतंत्र देश और 2 छेत्र सूचकांक में सीर्ष 3 देश हैं नार्वे स्कोर 9.81 न्यूजिलेंड स्कोर 9.61 सूचकांक में भारत का इस्थान रहा है 46 स्कोर 7.04 विस्व का अग्रडी सिविल एसोसियेट संग्ठन किसके द्वारा 28 वारसिक भष्टाचार बोद सूचकांक CPI जारी किया गया है Transparency International सरवजनिक छेत्र में व्याप्त भष्टाचार की अधार पर भष्टाचार बोद सूचकांक 2021 में रैंक पदान की गई 181 देशों छेत्रों को भष्टाचार बोद सूचकांक 2022 में पर्थम इस्थान प्राप्पवा है डेनमार्क को स्कोर 90 ब्रष्टा चार बूद सुचकांग दो जार बाइस के अनुसार विश्च का सरौधिक ब्रष्ट देश है सुमालिया रेंक 180 स्कूर 12 ब्रष्टा चार बूद सुचकांग 22 में भारत का इस्तान है फच्छासर मा स्कूर 40 8 दिसंबर 2022 को विश्व प्रतिभा रैंकिंग के किस संस्क्रण को जारी किया गया है इसे किस के दौरा जारी किया गया है IMD World World Competitiveness Center के दौरा IMD का पूर्ण रूप है International Institute for Management Development रैंकिंग 2022 में से स्टीम देश हैं स्वेडियरलेंड, स्वेडन और आइसलेंड रैंकिंग 2022 में अंतिम तीन इस्थान प्राप्त हैं वेनेजोला, 63, 63 इस्थान पर मंगोलिया, 62 इस्थान पर और कम कोलंबिया, 61 इस्थान पर भारत ने इस सुचकांग में इस्थान प्राप्त किया है 52 वर्ष 2021 में भारत ने इस्थान प्राप्त किया था 56 ट्रेस इंटरनेशनल दFIरा जारी वैस्विग रिस्वत जोखिम सुचकांक 2022 में भारत का इस्थान है छいा स्वाण वैस्विक रिस्वत जोखिम सुचकांग 2022 में शामिल देशों की संख्या है 194 Kensival सुचकांग 2022 में 6 çaन है नार्वेका मर्सर CFA इंस्टिक्यूट जूट ग्लोबल प्रिंशन इंडिक 2022 में 43 वैस्विक प्रिंशन प्रणानियों में भारत का इस्थान है 41 वैस्विक प्रिंशन सुचकांग 2022 में सीर से तीन देश कौन कौन से कमसा आइसलैंड नीदरलैंड एम डेनमार्क 11 वैस्विक प्रिंशन प्रिंशन सुचकांग 2022 में साम्य देशों कि जारी किया गया और सिस्थान है है Finland को Rule of Law Index 2022 जारी किया गया वर्ड जस्टिस प्रोजेक्ट्स द्वारा Rule of Law Index 2022 में सामिल देशों चेत्रा अधिकार की संख्या है 140 Rule of Law Index 2022 में सामिल सीर्स तीन देश क्रमसा हैं डेन्मार्क प्रथम दूसरा नार्वे फिनलेंड तीसरे इस्टान पर है Rule of Law Index 2022 में अंतिम इस्टान पर इस्टिद देश है वेनू जोला Rule of Law Index 2022 में भारत की रंक है सतत्रमी वेस्विक लेंगिक अंतराल रिपोर्ट 2022 के अनुसार विश में सरवाधिक लेंगिक समानता वाला देश है आइसलेंड वेस्विक लेंगिक अंतराल सूचकांग 2022 में भारत का इस्थान है 135 वर्स 2021 में 144 इस्थान था IMD का पूर्ण रूप है International Institute for Management Development रंकिंग 2022 में सीर्ज से तीन देश हैं स्वेडिया लेंड स्वेडन और आइसलेंड रंकिंग 2022 में अंतिम तीन इस्थान प्राप्त हैं वेनुजोला 63 मंगोलिया 62 कोलंबिया 61 भारत में इस सूचकांग में इस्थान प्राप्त है 52 वर्स 2022 में भारत ने प्रथम इस्थान प्राप्त किया था 56 वर्स 2021 में भारत ने इस्थान प्राप्त किया था 56 वर्स इंटरनेशनल दौरा जारी वैस्विक रिस्वत जोखिम सूचकांग 2022 में भारत का इस्थान है छियासवा वैस्विक रिस्वत जोखिम सूचकांग 2022 में सामिल में 43 वैस्विक पेंशन प्रनालियों में भारत का इस्थान है 41 वैस्विक पेंशन सुचकांक में 33 देश कौन है करमसा आइसलेंड इधरलेंड एम डेनमार्क 11 वारसिक वैस्विक खाद सुरच्छा सुचकांक 2022 जारी किया गया है एकोनोमिस्ट इम्पैक्ट द्वारा वैस्विक खाद सुरच्छा सुचकांक 2022 में सामिल देशो की संख्या है 113 वैस्विक खाद सुरच्छा सुचकांक 2022 में भारत का इस्थान है और सठवा वैस्विक खाद सुरच्छा सुचकंग 2022 में सीस इस्थान प्राप्त हुआ है फिनलेंड को रूल आफ ला इंडेक 2022 जारी किया गया है वर्ड जस्टिस प्रोजेक्ट्स दौरा रूल आफ ला इंडेक 2022 में सामिल देशों एम छेतरा दिकार की संख्या है एक सो चालिस रूल आफ ला इंडेक 2022 में सामिल सीर्स तीन देश करमसा हैं डेन मारक पर्थमिस्थान पर नारवे दूसरा और फिनलेंड तीसरा Rule of Law Index 2022 में अंतिम इस्थान पर इस्थी देश है वेनुए जोला Rule of Law Index 2022 में भारत की रेंख है सतत्रवी Westwick Lengik Antral Report 2022 की अनुसार विश्च में सरवादिक Lengik Samanta वाला देश है आइसलेंड Westwick Lengik Antral Suchang 2022 में भारत का इस्थान था 135 वर्ष 2021 में 140 वा इस्थान Adaptness Gap Report 2022 साथवा संस्क्रम जारी करता सह्यूक तरश्ट पार्यावर्ण कारिकरम जल्वाईव परिवरतन प्रदर्शन सूचकांग को जारी करता है German Istit German Watch Climate Section Network और New Climates Institute German Watch प्रदर्शन सूचकांग प्रकासित किया गया है 14 रॉंबद 2022 को जल्वाईव परिवरतन प्रदर्शन सूचकांग 2013 में भारत का इस्थान है आठमा स्कोर 66.35 जल्वाईव परिवरतन प्रदर्शन सूचकांग 2013 में 60 इस्थान पर है देन्मार्क 14 परथम इस्थान पर परथम तीन इस्थान लिक्त रखे जाते हैं जलवायो परिवेतन प्रदर्शन सुचकांग 2030 में अंतिम इस्थान पर है इरान 63 इस्थान पर वस 2022 के वैस्विक भूख सुचकांग का प्रकासन सहिक तुरूप से जिन दो गयर सरकारी संगठनों द्वारा किया गया है वे हैं करशन वर्ड वाइड तथा विल्ड हंगर हिल्फ वैस्विक भूख मरी सुचकांग 2022 जारी किया गया है 13 अक्टूबर 2022 को वैस्विक भूख मरी सुचकांग 2022 में भारत की रंकिंग है 117 स्कोर 29.1 वैस्विक भुखमरी सुचकांग 2022 में 121 देशों की सूची में जो 5 देश भुखमरी की भयावह इस तरी में हैं वो हैं मध्य अफरीकी गर्राज, चाड, कांगो, लोक्तांतिक गर्राज और मेडागास्कत था यमन आक्सफूर्ड गरीवी उम मानो विकास पहल, OPHI तथा UNDP के मानो विकास इपूर्ट कार्यालेद्वरा वैस्विक भहु आयामी, गरीवी सुचकांग का विकास किया गया था वर्स 2010 में OPHI तथा UNDP द्वारा सहुख तूप से वेस्विक बहु आयामी गरीवी सुचकांग 2022 प्रकासित किया गया है 17 अक्टूबद 2022 को वेस्विक बहु आयामी गरीवी सुचकांग 2022 का खेंदरी विसे है Unpacking, Deprivation, Boundless to Reduce Multidimensional Pruverty वेस्विक बहु आयामी गरीवी सुचकांग 2022 के अनुसार 111 विकास सिल देशों की इतनी आवादी बहु आयामी गरीवी से गरिशित है 1.2 billion 19.1% वेस्विक बहु आयामी गरीवी सुचकांग 2022 के अनुसार भारत की इतनी जनसें क्या बहु आयामी रूप से गरीव है 16.4% बोला अहमद इनूब को किस देश का राष्टपती नियुक्त किया गया है नाइजीरिया बंगाल के नए राष्टपती के रूप में किसने परभार गेहन किया है मुहम्मद सहाबुद्दिन क्यूबा के राष्टपती के रूप में पुना किसे चुना गया है मिगेल, डियास, कॉनिल, स्कॉटलेंड के परथम परधान मंतरी के रूप में किसे किसने सपतली है हमजा, येशुफ ने सहबुद्द अरब अमीरात के राष्टपती कौन है सेख मुहमद बिन जायद अल नाहयान चीन के नए परधान मंतरी के रूप में कौन निर्थ हुए है ली, क्याउन, नेपाल का नया राष्टपती कौन निर्थ हुआ है रामचंद्र, पोडेल वेतनाम के नए राष्टपती के रूप में किस ने पदभार ग्रहन किया है वो, वैं, थोंग, निकोस, क्रिस्टो, डॉलाइट्स ने किस देश के राष्टपती के रूप में पदभार ग्रहन किया है साइप्रस मैनुएला रोका बोटा को किस देश की पहली महला प्रधान मंतरी के रूप में उत्किया गया है एक्वेटूरियल गिनी जैसिका और और नर ने इस्तीफे के पच्चाद न्यूजी लेंड के एक्तारिसमें एक्तारिसमें प्रधान मंतरी के रूप में किस ने सपत ग्रहन की है पिस हॉपकिनसन एलेन क्लावड़ेड बिली को किस देश का प्रधान मंतरी ने उत्किया गया है गयबॉन ब्राजील के नए राष्टपती के रोप में किसने सपत गरहन की है लुज इना सियो लूला दा सिल्वा इसराइल के नए परधान मंतरी कौन बने है बिंजामीन नेतनियाहू नेपाल का नए परधान मंतरी किसे नियुक्त किया गया है पुस्प कमल दहल को दिसम्बर 2022 में लियो एरिक वराडकर को किस देश का परधान मंतरी नियुक्त किया गया है आयरलेंड मेटे फ्रेड रिकस्षन किस देश की परधान मंतरी उनर नियुक्त हुई है डेनमार्क सितिवनी राबुका को किस देश का परधान मंत्री नियुक्त किया गया है फिजी हाल ही में पेरु का परधान मंत्री किसे नियुक्त किया गया है अलबर्टो ओटा रोला को पेरु की पहली महिला राष्ट्रपती के रूप में किसे ने सपत लिए है दीना बोलवार्ट मलेसिया के दसमें पर्धान मंतری की रूप में किसे ने सपाद ग्रहन की है। अनवर इब्राहिम ने इस्लोवेनिया की पहली महिला राष्ड़पति की रूप में किसे चुना गया है। नतासा, पिर्क, मुसर, मुसर को, यूके का नया प्रधान मंतरी किसे नियुक्त किया गया है, रिसी सुनक को, रिसी सुनक किस राजनीतिक पार्टी के नेता है, कंजर्वेटिव पार्टी, इटली की पहली महिला प्रधान मंतरी के रूप में किसने पद ग्रहण किया है, जार केपजाओ सौधी अरब के नए प्रधान मंत्री के रूप में किसने पदभार गण किया है मुहम्मद बिन सल्मान केन्या के नए राष्ट पति कौन बने है विलियम रूतो बुरुंडी के प्रधान मंत्री के रूप में किसने पदभार गण किया है गेरवाइस नाधिरा कोबुका सर्विया की प्रधान मंतरी के रूप में किसे पुनर नियूकत किया गया है येना ब्रनाविक किस ने कोलंबिया के नय राष्टपती के रूप में पदाभार घ्रंड किया है गुस्ताव पेट्रो कौन कॉलंबिया की पहली एफो कोलंबियन महिला उप राष्टपती बन गई है फ्रांसिस मारकेज कुवेत का नया प्रधान मंतरी किसे निउक्त किया गया है सेख अहमद नवाफ अहमद अल सबाह को स्री लंका के नया प्रधान मंतरी कौन बने है फरडी नेंड मारकोस जूनियर ने किसने सोमालिया के नया प्रधान मंतरी के रूप में पदभार ग्रहन किया है हमजा अबदी बर्धे ने तो फ्रेंड्स यहाँ पे यह चेप्टर खतम होता है अगला चेप्टर जल्द ही अगले वीडियो में आएगा तब तक के लिए नमस्कार वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आप लोगों को कौन से वीडियो किस टाइब किस बुक का चाहिए वो भी हमें कमेंट में जरूर बता है